Hello students, welcome back to the channel. So अब है हम क्वेश्चन नंबर 14 के Exercise में। सो, यहाँ पे हमें बोला है compare the power used in two ohm resistor in each of the following circuits. 6 volt की बैटरी हमें दी हुई है 1 ओम एंड 2 ओम रेजिस्टर के साथ सीरीज में, एंड 4 वोल्ट की बैटरी हमें हमें दी हुई है 12 ओम एंड 2 ओम के रेजिस्टर के साथ में। सो, यहाँ पे हमें देखो क्या करना है, compare the power used in 2 ampere. अब मैंने आपको पहले भी बताया था कि जब हम सीरीज में होंगे तो हम दोनों रेजिस्टेंसेस लेंगे, और अगर हम पैरेलल में होंगे तो हम सिर्फ उसी रेजिस्टेंस को लेंगे जो हमें गिवन है। तो यहाँ पे हमने क्या किया, फर्स्ट केस लिया। फर्स्ट केस हमारा सीरीज वाला है, सीरीज में हमने दोनों रेजिस्टेंसेस को प्लस किया, हमारा आंसर आया 3 ओम्स। अब जो करंट है वो हमारे को फाइंड आउट करना है, तो हम क्या करेंगे, formula I is equal to V upon R, V हमारे पास 6 गिवन है एंड आर हमारे पास 3 आ गया, तो हमने क्या कर दिया 2 एम्पियर यहाँ पे। अब हमारे को पावर कंज्यूम्ड निकालनी है। मैंने आपको बताया था कि पावर इन सीरीज का फॉर्मूला होता है आई स्क्वायर इंटू आर, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या आया, 8 वॉट. अब हम नेक्स्ट पार्ट की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे हमारे से पूछा कि 4 वोल्ट की बैटरी है एंड 12 एंड 2 ओम के रेजिस्टर्स है हमारे पास। हमारे से पूछा किसका है, 2 ओम का। ये किसमें है, पैरेलल में। तो अब हम इस 12 को कंसिडर नहीं करेंगे, हम इस 2 पे ही कंसिडर करेंगे अब हम सिर्फ, ठीक है। तो हम यहाँ पे अब क्या करेंगे, power in parallel is equal to V square upon R. V square, V हमारे पास कितना है, 4, हमने 4 यहाँ पे लिख दिया। किसका फाइंड आउट करना है हमारे को, 2 का, तो 2 हमने यहाँ पे लिख दिया। हमारे पास कितना आया, 8 वॉट. सीरीज का क्या आया था पावर, 8 वॉट. पैरेलल का पावर क्या आया है, 8 वॉट. हमसे पूछा है कंपेयर करने को, किसका ज्यादा है किसका कम है, लेकिन किसी का भी ज्यादा किसी का भी कम नहीं है, दोनों की जो रेशियो है वो सेम है, ठीक है। So thus in both the cases the power consumed by the 2 ohm resistor is 8 watt, therefore the ratio of power consumed in the two cases is 1. Ratio तो कुछ भी नहीं होगी क्योंकि 8, जो 8 वॉट है वो 8 वॉट के साथ डिवाइड हो जाएगा, आंसर हमारे पास क्या बच जाएगा, 1। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास question number 15, two lamps, one rated 10 watt जो कि चलता है 220 वोल्ट पे एंड 60 वॉट जो कि चलता है 220 वोल्ट पे, are connected in parallel. Parallel में कनेक्टेड है, यानी कि वोल्टेज हमें इंडिविजुअल लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है, क्योंकि अगर हम एक ही सोर्स देंगे तो जो वॉट है वो अलग-अलग हो जाएगा, क्योंकि ये पैरेलल में है, पैरेलल में जो वोल्टेज है वो कांस्टेंट रहती है। हमें फाइंड आउट क्या करना है, करंट, करंट हमें फाइंड आउट करना है। अब इसके लिए फॉर्मूला क्या होता है, P is equal to V into I, ठीक है। P is equal to V into I के लिए हमें इन दोनों P को प्लस करना पड़ेगा। अब यहाँ पे आपको दिया हुआ है गिवन में P1 कितना है, 100 वॉट, ये रहा। P2 कितना है, 60 वॉट, ये रहा। पोटेंशियल डिफरेंस कितना है, 220 वोल्ट, ये रहा। In parallel combination of lamp the total power consumed is given by P is equal to P1 plus P2. देखो आप लोगों को याद रखना है कि जो पावर होती है सीरीज में वो होती है रेसिप्रोकल में, ये सीरीज में है, लेकिन हमें ये जो क्वेश्चन में दिया हुआ है हमें दिया हुआ है पैरेलल में, ठीक है। सो पैरेलल में जो आपके पास पावर है वो क्या आएगी, P one plus P two, P one hundred, P two sixty, total power hundred and sixty watt. अब since P is equal to V I, therefore I is equal to P by V, P की वैल्यू डाली, V की वैल्यू डाली, हमारे पास I आ गया। हाँ जी, so next question is quite easy. Which uses more energy, a 250 watt TV, uh, set in 1 hour or 1200 watt toaster in 10 minutes? Energy पूछा है, एनर्जी मतलब E, E is equal to P into T, E is equal to P into T. अभी जो P है ये किसमें होना चाहिए, किलोवाट में, T किसमें होना चाहिए, आवर्स में, ठीक है। और हमें लेकिन जो पावर है वो किसमें दी हुई है, वाट्स में। तो हम क्या करेंगे, इसको सबसे पहले किलोवाट्स में कन्वर्ट करेंगे। So P one is equal to two fifty watt यानी कि zero point two five kilowatt. P two is equal to twelve hundred watt यानी कि one point two kilowatt. Time 1 hour, ये आपको दिया हुआ 1 आवर, यहाँ पे दिया हुआ है 10 मिनट्स, ठीक है। सो हम क्या करेंगे, 10 मिनट्स को हम डिवाइड कर देंगे 60 से, 0 से 0 कट जाएगा, क्या बचेगा आपके पास one point six, sorry one by six hours. ये हमारे पास टाइम बच गया। अब हम क्या करेंगे, as we know energy is given by, energy का जो फॉर्मूला है वो क्या होता है, जो भी मैंने आपको बताया, P into T. So formula हमने यहाँ पे पुट किया, energy used by 250 watt TV set in 1 hour is equal to P, हमने क्या निकाला था, P one is equal to zero point two five and T one hour, ये हमारे पास टी वन था। हमारी एनर्जी कितनी आई, zero point two five kilo watt hour. E two निकालना है अब हमें, ठीक है, एनर्जी 2 निकालनी है हमें, तो P two into T two, P two कितना था one point two kilo watt and time कितना था वन अपॉइंट सिक्स आवर्स, दोनों को हमने मल्टीप्लाई किया, हमारे पास आंसर आया 0.2 किलो वाट आवर। इसका आंसर क्या है 0.25, इसका आंसर है 0.2, यानी कि ज्यादा पावर किसमें है, इसमें, ठीक है। सो ये आपके पास आंसर आया। Question number 17, again very easy. An electric heater of resistance 8 ohm draws five, uh, draws 15 ampere from the service mains for 2 hours. Calculate the rate at which heat is developed. Heat का formula I square into R into T. I दिया हुआ है, R दिया हुआ है, T दिया हुआ है, वैल्यूज पुट करोगे आंसर आपका आ जाएगा। सो, ये थे आपके न्यूमेरिकल्स, आपकी Exercise खत्म। मंडे को आप लोगों का टेस्ट है, सैटरडे को ही इस पूरी की पूरी Exercise यानी कि आज, आज ही ये 18 के 18 क्वेश्चंस आप लोगों ने ट्राई करने हैं, मुझे होमवर्क भेजना है। कल संडे का दिन है, कल आपने करनी है इस पूरे के पूरे चैप्टर की प्रैक्टिस, क्योंकि मैंने आपको सिलेबस दे दिया है और मंडे को आपका इस चैप्टर का फुल सिलेबस टेस्ट होना है। Okay, I wish you best of luck. I will see you in the next one.